इस एपिसोड में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Poha और मटर की बहुत ही अनोखी सी रेसिपी, जिसे आप ट्रैवलिंग के टाइम पे भी खा सकते हैं और ये नाश्ते के रूप में, शाम के नाश्ते के रूप में भी आप इसे खा सकते हैं। ये डिनर के लिए भी बहुत ही परफेक्ट होता है। तो चलिए बनाते हैं। NAMASKAR दर्शकों, GharKazaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मटर घुघनी बनाने के लिए सबसे पहले हम Poha की तैयारी कर लेते हैं और मैं यहाँ पे आपको दो तरह की पोहे की रेसिपी बता रही हूँ। तो पहला बनाने के लिए मैं थोड़ी सी तेल लूँगी और उसी में ऐड कर दूँगी मिर्च और थोड़े से मूंगफली और इसे धीमी आंच पर रोस्ट होने देंगे। देखिए मूंगफली धीरे धीरे रोस्ट होने लगा है, ये अपना कलर भी चेंज कर रहा है और जब ये अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए तब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और साथ में मिर्च भी रोस्टेड हो रहा है। तो ये रोस्ट हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। फिर हम इसी तेल में थोड़े से बहुत गर्म होने देंगे और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे Poha और Poha को चलाते हुए इसे हम फ्राई करेंगे। हमारे राज्य में इसे Chura बोला जाता है। आप कमेंट कर कर बताइएगा कि आपके राज्य में इसे क्या बोला जाता है। तो फिर हम इसे थोड़े और रोस्ट होने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे सॉल्ट और इसे धीमी आंच पे नहीं, तेज़ आंच पर पकाएंगे। और इसे देखेंगे हाथ से छोड़ के तो ये बहुत कुरकुरे हो चुके हैं। अब हम इसे एक दो मिनट के लिए और कुक करेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे मूंगफली और फ्राई किए हुए मिर्च को। और इसमें थोड़ा सा स्वाद लाने के लिए हम यहाँ पर ऐड करेंगे काली मिर्च पाउडर। इससे इसे टेस्ट भी अच्छा लगेगा और थोड़ा ये नमकीन के साथ थोड़ा मिर्चदार भी लगेगा। तो अब ये तैयार हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। फिर हम दूसरे चूड़े की तैयारी कर लेते हैं। तो हम उसी तेल में थोड़े से तेल और ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर सरसों तेल नहीं, रिफाइंड ऑयल का यूज कर रही हूँ और साथ में ऐड कर दूँगी प्याज। और प्याज को मैं फ्राई होने दूँगी। प्याज के साथ मैं यहाँ पर ऐड कर दी हूँ लाल मिर्च सूखी और मिर्च को हम यहाँ पर फ्राई होने देंगे। मिर्च को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है और तेल ज़्यादा इस्तेमाल मत कीजिएगा, बस एक चम्मच तेल काफ़ी है। तो ये धीरे धीरे फ्राई होने लगा है और इसे चलाते भी रहिएगा, नहीं तो ये नीचे से चिपके लगेगा तो फिर ये अच्छा नहीं लगता है खाने में। तो यहाँ पर ये भी गोल्डन ब्राउन हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेंगे। तो मैं इसे निकाल कर एक साइड रख देती हूँ।
फिर हम इसी पैन में थोड़े से तेल और ऐड करेंगे और इसे हाई फ्लेम पर गर्म करेंगे। याद रखिए, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, जब भी आप Poha बनाएं तो उसे हाई फ्लेम पर ही बनाइएगा, नहीं तो अगर आप, आप लो फ्लेम पर या फिर मीडियम फ्लेम पर बनाइएगा तो वो Poha यानी Chura मुकुड़ जाता है, तो वो खाने में अच्छा नहीं लगता। तो देखिए ये फ्लफी जैसा होने लगा हाई फ्लेम पर। तो मैं इसे एक दो मिनट और कुक करूँगी। फिर हम इसमें थोड़े से और Chura ऐड करेंगे और इसे हाई फ्लेम पर चलाते रहेंगे। मैं यहाँ पर थोड़ा सा जायकेदार बनाने के लिए यहाँ पर ऐड कर रही हूँ बेरी बेरी मसाला। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो आई बटन पर क्लिक कीजिए या फिर हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिएगा। फिर हम इसमें दोनों चीज़ मिला देंगे, प्याज को और सूखी लाल मिर्च को, और इसे एक दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर और कुक कर लेंगे। तो इसे भी हम चेक कर लेते हैं कि ये कुरकुरा हो चुका है कि नहीं। तो देखिए ये हाथ से कितनी अच्छी तरह से टूटने लगा, पूरा पाउडर की तरह। तो ये भी रेडी हो चुका है। अब हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे और इसे हम बाहर निकाल लेंगे। अब हम घुगनी बना लेते हैं मटर की। तो उसे बनाने के लिए उसी पैन में ऐड करेंगे थोड़े से एक चम्मच सरसों का ऑयल और साथ में ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल। ये दोनों का मिक्स करके आप अगर घुगनी बनाइएगा तो बहुत ही टेस्टी बनता है। फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे लहसुन की कलियाँ और जीरा और तेज़पत्ता। इसका हम छौंक लगाएंगे। इसे हम कुक करेंगे जब तक कि इससे खुशबू ना आने लगे। फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे हरे पत्ते वाले प्याज। अगर आप चाहो तो लाल प्याज भी यूज कर सकते हो। फिर हम इसे एक दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। याद रखिएगा, इसे भी हमें हाई फ्लेम पर ही कुक करना है जब हम प्याज ऐड करेंगे। और फिर जब एक दो मिनट हो जाए तब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे मटर को। और मटर ऐड करने के बाद हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और साथ में जल्दी कुक होने के लिए हम ऐड कर देंगे सॉल्ट और इसे एक दो मिनट के लिए कवर कर कर कुक करेंगे। एक दो मिनट हो चुका है, अब हम इसको चेक करेंगे। फिर हम यहाँ पर ऐड करेंगे लहसुन का पेस्ट, अदरक का पेस्ट, हल्दी पाउडर और थोड़े से पानी ऐड कर कर इसे हम हाई फ्लेम पर एक दो मिनट और कुक करेंगे। या फिर आप चाहो तो आप इसे कवर करके भी कुक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर इसे कवर कर कर कुक कर लेती हूँ एक दो मिनट। फिर एक दो मिनट के बाद हम कवर को हटाएंगे और इसे हम चेक करेंगे। तो फिर हम फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और इसे हम एक दो मिनट के लिए और कुक करेंगे। फिर हम इसे में थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और साथ में ही ऐड कर देंगे गरम मसाला पाउडर।
थोड़े से मसाले ऐड कर कर इसे हम कवर कर कर कुक करेंगे जब तक कि जब तक पानी पूरी तरह से सोख ना ले। और फ्लेम को हमेशा यहाँ पर मीडियम से लो रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए घुगनी भी तैयार हो चुकी है और पानी भी अच्छी तरह से सूख चुका है। अब मैं इसे चेक कर लेती हूँ। तो देखिए ये भी कुक हो चुका है अच्छी तरह से। तो अब हम इसे सर्व करते हैं। तो यहाँ पे रहा मुंगफली पोहा, साथ में प्याज पोहा और उसी के साथ रहा हरा भरा घुगनी मटर की। तो ये हो गया तैयार। आप इसे इसे बनाइए और इसका लुत्फ़ लीजिए। तो लीजिए तैयार है गर्मा गर्म मटर की घुगनी और अनोखी सी Poha की रेसिपी। इसे आप ट्रैवलिंग में भी ले जा सकते हैं। ये दो हफ्तों तक बिल्कुल ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है। तो मुझे ज़रूर विश्वास है कि आपको मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमें सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की रेसिपी हमेशा लाते रहती हूँ अपने इसी चैनल GharKazaikaWithKhushbu में। तो जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR।